Hey guys, welcome back. सुबह सुबह मैं निकल पड़ी हूँ हॉस्पिटल के लिए क्योंकि आज मेरा टॉम बाबू का न्यूट्रल का ऑपरेशन है और मैं बहुत ज़्यादा नर्वस भी हूँ और डर भी लग रहा है। और टॉम बाबू भी कितना ज़्यादा डरा हुआ है। न्यूट्रल का जो ऑपरेशन है, जो लोग बच्चा नहीं लेते हैं वो लोग करवाते हैं ताकि कैट का हेल्थ अच्छा रहे एंड ग्रोथ भी अच्छा हो। हॉस्पिटल आने के बाद टॉम बाबू को पहले बेहोशी का इंजेक्शन दिया, अभी ऑपरेशन थिएटर में गया है। डॉक्टर मुझे चार बार बोल के गया है, रोना मत, पैनिक मत होना, कुछ नहीं होगा, नॉर्मल सिंपल सा एक ऑपरेशन है, हर कोई करवाता है। मैंने बोला ओके। सो बाबू तो निकल गया, बाबू अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, ऑपरेशन सक्सेसफुल भी रहा है, सब कुछ अच्छे से हो गया है। मैं आई हूँ अभी मेडिकल शॉप में, दवा ले लिया है और अभी दोपहर का तीन बज गया है, सुबह सात बजे मैं आई थी, तो सब कुछ तो हो गया है। अब चलते हैं घर।
The next day.
Hey guys, आज है नेक्स्ट डे और अभी बज रहा है शाम के पाँच और मैं निकल पड़ी हूँ न्यू मार्केट जाने के लिए। न्यू मार्केट में मुझे एक्चुअली काम है और मुझे टॉम बाबू, टाइसन बाबू के लिए भी बहुत सारा सामान लेना है, लाइक कैट का फूड, ट्रीट, मेडिसिन थोड़ा बहुत टाइसन के लिए लेना है। तो ये सारे चीज़ आज मैं निपटाऊँगी और मुझे कुछ ड्राई फ्रूट वगैरह भी लेना था, इसलिए मैं न्यू मार्केट जा रही हूँ। और न्यू मार्केट मेरा फेवरेट है क्योंकि मुझे वहाँ पे स्ट्रीट Shopping करना भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं ना गोल्ड का छोटा-छोटा कान का बनाने दिया था, डेढ़ महीना हो चुका है और अभी तक सही से बना नहीं, तो दूसरा मुझे पीस दिखा रहा था जो कि मुझे पसंद नहीं आया। तो मैंने अंकल को बोला कि जो मैंने डिज़ाइन दिया वही आप बना के दो अच्छे से, लॉक अच्छे, मैं एक्चुअली लॉक इसका ठीक नहीं था, तो वही मैंने बोला कि अच्छे से लॉक चेंज करके न्यू पीस आप मुझे फ्रेश बना के दो। और अभी मैं पायल देख रही हूँ चांदी का, चांदी का भी इतना ज़्यादा दाम हो गया है, फिर बाद में ले पाऊँ ना ले पाऊँ, तो सोचा मैंने एक पीस में ले लेती हूँ ताकि शादी के वक्त भी मुझे काम आ जाएगा। तो ले लिया है मैंने और अब मैं जा रही हूँ पेट शॉप और वहाँ पे भी मुझे कुछ सामान लेना था, पर जाते जाते मेरी नज़र पड़ी ज्वेलरी, क्लचर, यहाँ पे बहुत अच्छा अच्छा मिल जाता है। पर जब से मीशो पे मैंने Shopping करना शुरू किया है, स्ट्रीट Shopping मुझे थोड़ा एक्सपेंसिव लगा है। एक क्लचर का यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ लिया, जबकि मीशो में तीन एक सौ बीस में आ जाता है। सो स्ट्रीट Shopping अभी थोड़ा सा महंगा हो गया है, पर थोड़ा बहुत सामान मैंने ले लिया है। और अब मैं आ गई हूँ पेट शॉप। यहाँ से मैं पाँच साल से सामान ले रही हूँ। तो ये भैया मुझे हर मंथ मैं फ़ोन में ऑर्डर देती हूँ तो मुझे घर तक होम डिलीवरी करवा देता है। और जब जब मैं न्यू मार्केट आती हूँ तब खुद से ही लेके चली जाती हूँ। तो यहाँ पे टाइसन बाबू, टॉम बाबू का मैं हर एक सामान ले लेती हूँ। और मुझे थोड़ा सा चाहिए था बैंगल्स, क्योंकि चिकन करी कुर्ता में ना ऑक्सीडाइज jewellery अच्छा लगता है, तो मैंने लिया है। और फ्रूट ना लूँ ऐसा हो सकता है, तो यहाँ पे जो भी फ्रूट मुझे दिखा मैंने थोड़ा थोड़ा करके हाफ किलो हाफ किलो करके ले लिया। और थोड़ा सा मुझे चिप्स वगैरह खाना पसंद नहीं है क्योंकि हार्मोनल प्रॉब्लम है और अभी डायबिटीज़ है, थायराइड है, तो मखाना बेस्ट रहता है, इसलिए मैंने मखाना का दो पैक लिया। दो पैक का मुझे सेवन हंड्रेड पड़ा। और यहाँ पे ना बहुत सारा फ्लावर का शॉप, न्यू मार्केट में तो पूरा ही पूरा शॉप है और मुझे न्यू मार्केट बहुत अच्छा लगता है। अभी छठ पूजा है तो उसके लिए साइड में पूरा बाज़ार लगा हुआ था, लाइटिंग चल रही थी, चीज़ें मिल रही थी, मुझे इतना ज़्यादा पसंद आता है। सच बोलूँ तो मॉल में Shopping करके मुझे उतना मज़ा नहीं आता जितना स्ट्रीट में Shopping करके और आँखों से देख के चल के वो एक्सपीरियंस करने में बहुत अच्छा लगता है। ऐसा लगता है दिल खुश हो गया। काश मेरे कोई गर्लफ्रेंड होती जिसके साथ मैं और घूम पाती, पर गर्लफ्रेंड तो नहीं है।
The next morning.
Tom बाबू पहले से तो बेटर है और अभी सो रहा है क्योंकि मेडिसिन का असर है और उसका हाथ में तो बैंडेड कर दिया था डॉक्टर ने स्लाइन देते वक्त। आज उसको मुझे कट करना है तो आराम से करेंगे, थोड़ा सा उठ जाए। और अभी भी थोड़ा सा मतलब उतना हद तक रिकवरी तो हुआ नहीं है और उसको देख देख के मुझे ना और ज़्यादा तकलीफ़ हो रहा है। I mean बे मतलब मुँह से तो कुछ नहीं बोल सकता ना, बेजुबान है तो उसका तकलीफ़ उसको पता है। एकदम चुप हो गया है, खाना नहीं खा रहा है सही से और मेडिसिन देना भी थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है क्योंकि उसको दिल नहीं कर रहा है ना। और मतलब बहुत मतलब उसको देख के तकलीफ़ हो रहा है। और ये वाला जो कॉलर है डॉक्टर ने प्रिस्क्रिप्शन किया था तो ये वाला मैंने लगाया नहीं था क्योंकि इसमें उतना कंफर्ट मुझे फ़ील नहीं हो रहा था। तो ये पिलो वाला मैंने पहले ही अमेज़न से ऑर्डर कर दिया था जो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, जो उसको तकलीफ़ भी नहीं देगा और वो आराम से सो पाएगा। तो बहुत ही आराम से सो रहा है। तो इंशाअल्लाह मेरा बाबू जल्दी ठीक हो जाएगा और पहले के जैसे दौड़ भाग करेगा, तब जाके मुझे सुकून मिलेगा।
वैसे तो अभी सिर्फ उसको ही मैं देखती रहती हूँ कि उसको कुछ चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, रात में दिन में, मतलब सिर्फ उसके ऊपर मेरा ध्यान है और किसी चीज़ पे नहीं है। इसलिए मुझे यूट्यूब में वीडियो बनाने का भी उतना दिल नहीं कर रहा है क्योंकि अभी माइंड थोड़ा डिस्टर्ब है और अकेला सब कुछ संभालना करना, अपना फीलिंग्स किसी के साथ क्या SHARE करूँ, कोई है ही नहीं, बस मन उदास है मेरा।
Three days later.
Hey guys, आप लोगों को एक चीज़ दिखाऊं, मेरा टॉम बाबू कितना ज़्यादा फिट हो गया है, माशाअल्लाह। कितना ज़्यादा मैं खुश हो रही हूँ उसको देख देख के, क्योंकि वो एकदम से ठीक हो गया है। अभी कॉलर भी मैंने हटा दिया जो मैंने गला में पहना के रखा था पिलो वाला, और अभी वो ठीक है, खेल रहा है, खाना भी खा रहा है, दवा भी टाइम से दे रहा है, सब कुछ परफेक्ट है। और डॉक्टर से भी मैंने बात किया था तो डॉक्टर ने भी वीडियो कॉल में मेरा बाबू को देखा, बोला सब कुछ ठीक है Samrin, कोई टेंशन की बात नहीं है, जब टेन ट्वेल्व डेज़ हो जाएगा तब जो सिलाई है वो कट करने के लिए लेके आना है। और अभी मैं बहुत ज़्यादा उसको लेके खुश हूँ और मैं तो डांस कर रही हूँ, भंगड़ा पा रही हूँ, क्योंकि मेरा टॉम बाबू ठीक हो गया है। मेरा दोनों बाबू को, टॉम बाबू टाइसन बाबू को थोड़ा सा भी कुछ होता है मैं बहुत ही स्ट्रेस में चली जाती हूँ। अब मैं अपने काम पे अच्छे से फोकस कर पाऊँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब थी, मेरा इमोशनल का जो लेवल था वो बहुत डाउन जा रहा था, बहुत रो रही थी अकेला ही, बहुत अपने आप को मतलब बेसहारा लाचार फीलिंग हो रही थी। वो तो मेरे साथ होता रहता है, बट ठीक है, कुछ टाइम के लिए होता है, फिर अपने आप को मैं खड़ा कर लेती हूँ कि Samrin तू अकेला ही काफ़ी है खुद के लिए। और आज भी मुझे कुछ सामान चाहिए था तो मैंने भैया को फ़ोन किया था कि मुझे होम डिलीवरी करवा दो, क्योंकि टॉम का ना अभी टेस्ट थोड़ा सा चेंज हुआ है, तो पहले वाला जो ट्रीट था वो उतना नहीं खा रहा था, इंटरेस्ट नहीं ले रहा था, तो मैंने दूसरा फ्लेवर का ट्रीट उसके लिए मंगवाया है ताकि किसी भी चीज़ का उसको कमी नहीं होना चाहिए, भर भर की ट्रीट ही खाओ, पर अच्छे से रहो, खाओ पियो, इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएगा जल्दी और अच्छा हो जाएगा। वैसे तो हो ही गया है, सेवेंटी परसेंट रिकवरी हो गया है, थर्टी परसेंट अभी बाकी है, वो धीरे धीरे हो जाएगा। और यहाँ पे मैं अपना टाइसन बाबू के साथ खेल रही हूँ, आप लोग देखना कि वो मुझे कैसा ढूंढता है। अब होगी सेकेंड राउंड, अब और मज़ा आएगा।
टाइसन इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है sit down sit down sit down relax ओ वो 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 गुड बॉय गुड बॉय हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। ओ जो ओ जो ओ ठीक है ठीक है sit down sit down sit down sit down. मेरा खुश रहने का रीज़न है टाइसन, टॉम बाबू, क्योंकि ये दोनों बच्चे मुझे बहुत प्यार करता है, मैं दोनों को बहुत प्यार करती हूँ। और एनिमल से आपको जो प्यार मिलता है, जो आपको अटेंशन मिलता है, जो लॉयल ये लोग मतलब अपने पेरेंट्स के लिए होते हैं, वो इंसान तो नहीं हो सकता है। इंसान तो धोखेबाज है। सो, इंसान के लिए जितना भी कर लो शिकायत ही रहेगी। और कोई भी एनिमल्स को आप एक वक्त का खाना खिला दो, देखो आपको कितना प्यार करती है। तो ये तो मेरे बच्चे हैं, इन लोगों के लिए तो मेरा जान हाजिर है। और मैं कोशिश करती हूँ बेस्ट से बेस्ट हर एक चीज़ मैं कर सकूँ, अच्छा लाइफ दे सकूँ। और मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी लिया है तो मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं हमेशा अच्छे से मैं पूरा करने की कोशिश करती हूँ। मेरा फर्स्ट जब सैलरी आता है मंथ के पहले, मैं बाबू लोगों के लिए पहले हटा के रख देती हूँ सब कुछ, मेडिकेशन से लेके खाना पीना, मंथली का जो खर्चा होता है, उसके बाद मैं अपना देखती हूँ। और वैसे भी ये मेरा छोटू सा फैमिली है जहाँ पे मैं हूँ, टाइसन बाबू है, टॉम बाबू है, हम तीनों एक दूसरे के लिए है हैप्पी फैमिली, जहाँ पे मैं काम करती हूँ, घर आती हूँ और अपने बच्चों के साथ खुश रहती हूँ। और आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूँगी hakka noodles but healthy. यहाँ पे कोई मैदा यूज़ नहीं हो रहा है क्योंकि 100% मैदा फ्री नूडल्स यूज़ कर रही हूँ। ज्वार के आटा, मूंग दाल, राइस एंड ओट्स से बना हुआ नूडल्स है। सो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। और मैं कभी-कभी तो मैं खाती हूँ, जैसे कि मैं लंच पे आज ले रही हूँ तो इसको बॉईल करने के लिए मैंने थोड़ा सा इसमें नमक और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ऑयल ऐड किया है ताकि चिपके ना। और इसको बॉईल जब हो जाएगा 70% तब इसको अच्छे से जो भी वाटर है उसको निकाल देना है। तब तक यहाँ पे ऑनियन को मैं अच्छे से चॉप चॉप कर लूँगी।
और यहाँ पे मैं कैरेट ऐड करूँगी। तो कैरेट को ना मैं लंबा लंबा रखूँगी ताकि वो देखने में थोड़ा सा अच्छा लगता है और प्रेजेंटेबल भी दिखता है। और जो कैप्सिकम है उसको भी मैं लंबा लंबा ही कट करूँगी। आप रेड कैप्सिकम, येलो कैप्सिकम, जो भी आपके पास मतलब सब्ज़ी होगा ना वो आप दे सकते हो। इसमें बीन्स भी दे सकते हो, पर लंबा लंबा कट करके देना अच्छा लगेगा। उसके बाद मैंने ग्रीन चिली भी कट कर लिया है। और यहाँ पे एक एग को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। इसको मैं गोल करके इसको मैं ऑमलेट बना लूँगी क्योंकि इसको ना कट करना है मुझे। और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने और ऑयल डाल के प्रॉन को अच्छे से यहाँ पे भी मैं फ्राई कर लूँगी। और जो एग हम लोगों ने फ्राई करके रखा था उसको मैं कैंची से लंबा लंबा करके कट कर लूँगी। ये टेक्निक देख लो, अब जब भी चाउमीन बनाओ, मैगी बनाओ, ऐसे लॉन्ग लॉन्ग करके कट कट करके देना तो वो दिखने में आएगा कि हाँ एग तो है आपके खाने में, और खाने में भी अच्छा लगता है क्योंकि नूडल्स के जैसे लंबा लंबा भी दिखता है। और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने पेरी पेरी ऐड किया है ताकि प्रॉन में थोड़ा सा स्पाइसी हो जाए। और चिकन को मैंने पहले से बॉईल करके लंबा लंबा भी कट करके थोड़ा सा इसको भी मैंने फ्राई कर लूँगी। सारी चीज़ें हो गई। यहाँ पे मैंने प्रॉन ऐड किया है, एग ऐड किया है और चिकन ऐड किया है। और अगर आप वेज हो तो यहाँ पे आप पनीर ऐड करो या फिर कुछ भी वेजिस आप ऐड कर सकते हो। ऑनियन को थोड़ा सा तेल में सौते कर लेंगे। उसके बाद जो भी वेजिटेबल कट करके रखे थे वन बाय वन उसको दे देंगे। और जो भी हम लोगों ने नॉन वेज भी फ्राई करके रखे थे वो भी दे देंगे। सब कुछ देने के बाद चाउमीन जो है उसको भी ऐड कर लेना है। एंड उसको ऐड करने के बाद उसको पाँच मिनट थोड़ा सा उसको फ्राई करेंगे। उसके बाद मैगी का जो मसाला है वो क्वांटिटी के हिसाब से जाएगा, तो क्वांटिटी के हिसाब से भी ऐड करना। और यहाँ पे मैं सोया सॉस थोड़ा सा मैंने ऐड किया है। अब सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। सब जब मिक्स हो जाएगा फिर उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा टोमेटो केचप ऐड किया है। अच्छे से ये भी मिक्स कर लेंगे। मेरी बहुत सारी सिस्टर को चाट रेसिपी अच्छा लगा था और बोला था कि आप ब्लॉग में ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी खाना SHARE करो, तो आप लोगों के लिए संडे ब्लॉग में मैं कुछ ना कुछ रेसिपी SHARE करूँगी, हेल्दी हो और टेस्टी भी हो। सो रेडी हो चुकी है हमारी सुपर हेल्दी एंड फाइबर भी है, प्रोटीन भी है और ऐसा अगर यम्मी सा नूडल्स है तो क्या कहने हैं। तो इस रेसिपी को बनाओ घर पे और मुझे फीडबैक में बताना कि कैसा लगा। सारे स्टेप जो दिखाया वैसे ही फॉलो करना, बहुत ही इजी भी है, इसको बनाना ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। लंच पे, डिनर पे, ब्रेकफास्ट में जब आपका दिल करे आप इंजॉय कर सकते हो और अपने साथ साथ अपने पूरे घर पे सबको हेल्दी नूडल्स भी खिला सकते हो, क्योंकि खुद के हेल्थ के साथ आपको घर वालों के भी हेल्थ का उतना ही ध्यान रखना है। और मैं तो खा रही हूँ, मेरे पीछे मेरा बाबू भी आया हुआ है, तो इसको देख के मैं और ज़्यादा खुश हो गई हूँ। तो मैं तो अभी अपना लंच अच्छे से इंजॉय करूँगी और अच्छा खाना अगर मिल जाए ना, मूड सच में बहुत अच्छा हो जाता है। पर मैंने अच्छा खाने के साथ साथ इतना सारा मेडिसिन लिया, क्योंकि अभी मेरा बॉडी में थोड़ा हार्मोनल प्रॉब्लम चल रहा है, तो मेडिसिन मुझे बहुत लेना पड़ता है।
Two very boring minutes later.
पता है आप लोगों को ये जो ठेकुआ है ना, वो सिक्योरिटी गार्ड जो अंकल है ना, वो मुझे दे के गए हैं। छठ पूजा थी और उनको ना एक दिन फीवर था, तो मैंने सिर्फ दवा ला के दिया था। तब से वो अंकल मुझे बहुत प्यार करते हैं, उनके घर पे कुछ भी बनता है मुझे देता है। अल्लाह पाक उनको लंबी हयात दे, बहुत वैसे स्वीट है। और मैं जब घर पे नहीं रहती हूँ, मेरा सारे पार्सल ला के अपने पास रखता है, जब मैं आती हूँ फिर मुझे दे देता है। और उस दिन जो मैं गई थी न्यू मार्केट, अपना ये वाला पायल मैं लेके आई थी, तो आप लोगों को मैं दिखा देती हूँ। और हाँ, एक टिप्स दे रही हूँ जो मुझे शॉप वाले भैया ने बोला, वो यहाँ पे जो ये पैकेट है ना, ये इसमें चांदी जो होता है ना, इस पैक में ऐसे ही रखना ताकि वो काला ना हो। चांदी का भी दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, आसमान छू रहा है, फिर बाद में ले पाऊँ ना ले पाऊँ, इसलिए मैंने एक पायल बना लिया, क्योंकि चांदी का और क्या ही पहनती हूँ, पायल ही तो पहना जाता है। और ये कैसा लग रहा है मुझे बताना, मुझे ऐसे ही चाहिए था, थोड़ा सा हैवी भी हो और थोड़ा सा सिंपल लुक भी रहे, और इसमें ज़्यादा आवाज़ भी नहीं है, तो मैंने ले लिया। और ये मैंने लिया है अपने फ्यूचर के लिए, ताकि जब शादी हो तब पहनूँ, तो मैंने इसमें भी थोड़ा पैसा इन्वेस्ट कर दिया ताकि थोड़ा सा काम हल्का हो। सो गाइस, कैसा लगा डिज़ाइन पायल का मुझे ज़रूर बताना। और उस दिन तो मैंने क्लचर भी लिया था। वैसे फ्लावर वाला क्लचर मेरे पास बहुत सारा कलर का है, इस कलर का शायद नहीं है, इसलिए मैंने ले लिया था। आई थिंक छोटा वाला होगा। और ऑक्सीडाइज jewellery जस्ट चिकनकारी कुर्ता के लिए, जैसे मैंने बोला था, आप लोगों ने पूछा था ना कि तनिष्क का गोल्ड में कैसे पैसा इन्वेस्ट किया जाए, तो तनिष्क में कार्ड होता है, जब आप गोल्ड का Shopping करते हो तो मेंबरशिप बन जाते हो, अगर बनना चाहो तो।
देन वहाँ पे हर मंथ में पैसा इन्वेस्ट करना होता है, आपके ऊपर होता है कि आपको कितना पैसा करना है। वैसे मैं चार साल से इन्वेस्ट कर रही हूँ, मेरा चार कार्ड है, एक तो पूरा मैच्योर्ड हो गया है, उसको मैंने ले भी लिया है। अरे तीन वाला जो है एक हाल ही में मैच्योर्ड हुआ था, जो डायमंड का रिंग लिया था और मैंने डायमंड का जो नोज़ पिन लिया था। और दो है वो दो महीना बाद एक मैच्योर्ड होगा और एक शायद 2025 में फेब्रुआरी तक हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो भी अमाउंट है वो मैं गोल्ड ले लूँगी। और गोल्ड जो मैं लेती हूँ उसमें अगर थोड़ा सा बढ़ जाता है पैसा, जैसे कि उसमें नहीं हो रहा है तो मैं कैश दे देती हूँ, पर ऐसे करके मैं इन्वेस्ट करती हूँ ताकि गोल्ड लेने के टाइम थोड़ा सा इजी हो जाए, क्योंकि एक बार में बिग अमाउंट इतना निकालना पॉसिबल नहीं होता है। और तनिष्क का gold diamond is very expensive, so yes ऐसे ही मैं अपना पैसा को इन्वेस्ट करती हूँ। और गोल्ड में इन्वेस्ट करना और डायमंड में इन्वेस्ट करना ही मतलब अपने फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट करना है। तो ऐसे ही छोटा छोटा सिंपल सिंपल स्टेप लेके मैं अपना फ्यूचर को सिक्योर करती हूँ। और हाँ गाइस, उस दिन मैंने न्यू मार्केट में दो नाइटी भी लिया था, इसका प्राइस ना थ्री हंड्रेड करके बोल रहा था, तो मैंने सिर्फ एक बार बोला कि भैया फाइव हंड्रेड में दो दोगे क्या, एक बार ही जस्ट बोला, उन्होंने बोला कि ठीक है ले लीजिए, तो मैंने ले लिया। सॉफ्ट कपड़ा भी लग रहा था एंड क्वालिटी भी अच्छा लग रहा था। और मखाना हमेशा अच्छा क्वालिटी का लेना एंड बिग साइज़ का लेना। मैं ये बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ, साढ़े तीन सौ करके एक एक पैकेट है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है बट बेस्ट है, बहुत टाइम से ले रही हूँ इसलिए आप लोगों को मैंने SHARE किया। टॉम बाबू अभी बहुत अच्छे मूड में थे और मस्ती के मूड में, तो मैं उसके साथ खेल रही थी। मैं ना सारे दुख दर्द टेंशन डिप्रेशन सब कुछ भूल जाती हूँ जब मैं अपना पेट्स के साथ टाइम स्पेंड करती हूँ। मेरा कोई सोशल मीडिया में टाइम स्पेंड नहीं है, जो भी वक्त मिलता है मैं टॉम और टाइसन के साथ टाइम स्पेंड करती हूँ, वीडियो एडिटिंग करती हूँ, आप लोगों के लिए यूट्यूब में मैं वीडियो बनाती हूँ। और यूट्यूब मेरे लिए एक फैमिली के जैसा है, यूट्यूब बहुत पॉजिटिव वाइब देता है। और अभी मैं अपना लाइफ में जो पॉइंट पे हूँ, मैं किसी के ऊपर भी डिपेंड नहीं हूँ, ना फाइनेंस, ना फिजिकली, ना मेंटली, ना इमोशनली। मैं खुद दुखी होती हूँ, खुद को ही समझाती हूँ। बहुत ज़्यादा डिप्रेशन भी होता है, एंजाइटी भी होता है, बट समटाइम्स मैं अपने आप को टाइम देती हूँ कि ठीक है, खुद को टाइम दे दिया, खुद से बात कर लिया, रो लिया, दिल हल्का हो गया and then move on, next क्या करूँ ये सोचती हूँ। अभी के टाइम पे सब कोई दौड़ रहा है लाइक के पीछे, व्यूज़ के पीछे, कमेंट के पीछे, सक्सेस के पीछे, एक दूसरे को छोटा दिखा के आगे बढ़ने के पीछे। यहाँ पे मैं अपना लाइफ को बहुत बैलेंस करके रखती हूँ, अपने ऊपर कंट्रोल रखती हूँ कि मेरा हिस्सा का जो सक्सेस है, जो खुशियाँ है, वो कोई छीन के लेके नहीं जा सकता है। तो मेरे को जो मिलना होगा ऊपर वाला है वो सही टाइम पे मिल जाएगा। मेरा काम है अपना हिस्सा का काम करना और अपने आप को कंट्रोल रखना, किसी के साथ कंपेयर ना करना, सुकून से रहना। लाइफ में हमेशा बैलेंस में सब कुछ होना चाहिए।
और आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करती हूँ। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा एंड अच्छा लगा है तो लाइक SHARE सब्सक्राइब करना। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।